दोस्तों कि आपने पड़े को रिसाइकल होते में कभी देखा है अभी नई टेक्नोलोजी आई है जिसको कहते गार्मेंट टू गार्मेंट रिसाइकल इस टेक्नोलोजी में डायरेक्ट गार्मेंट से गार्मेंट बन जाता है बाद देखें और अभी दिख्राइजे दिख्रा तुप्र यह बाद में से दिखुरेट हो रहे हैं क्लेनिंग होने के बाद में वापस भागे में कनवर्ट होता है जो जान को भी उसमें कनवर्ट हो जाएए दोस्तो इस टेक्नोलोजी में ना ही वाटर का यूज होता है ना ही डाइग करना पोड़ता है इडाय आए कलर बज़ाना है खाली आप test को डालिए मसीन मेए और वहां से यह मेशीन पूरा अगर आपको अच्छी लगी है टेक्नोलोजी तो प्लीस कॉमेंट्स करें अगा बन गया अभी ट्विस्टिंग को रहे हैं और आपको पॉपस वैसे कपड़ा बन करें रही हो थाया है अगर प्लास्टिक पॉटल जो हम रोज खरिदते हैं यूज करते हैं अब आभी फिक इते हैं कभी सोचा नहीं है कि रीसाइकल पीन में डालने के बाद में इसका क्या होता है दोस्तों इसे भी रीसाइकल किया जाता है और रियूस किया जाता है, आइए देखते हैं, ऐसे उसे रिसाइकल किया जाता है पूर्स भी पोटलिया इसे स्कार्प में आते हैं किम आते हैं, मन्हें आते हैं, आप सकार्प प्रिया से घटर ब्लब में से ओल्iration दूस्तों दुनिय में बहुत सारी प्लास्टिक उट्री यूज होती है लेकिन एक अच्छी बात उटने में इसी है के उड़े इसली कलेक्ट किया जा सकता है और रिसाइकल भी किया जा सकता है अच्छी में यूज करने के लिए उसे है निट्रोजन से पास किया जाता है निट्रोजन यूनित है तो यहां से पास करते के बाद में इस फूर्ट प्रेट प्रोडक्ट के लिए निट्रो होता है चलिए दोस्तों अभी हमारा प्रोड़क्ट रिया है रियूज करने के लिए दोस्तों तीन नंबर में आता है इलेक्ट्रोनिक प्रोड़क्ट के रिसाइकल करने में थोरी बवबत पर्चनाई प्रस्तों इनके काफी है प्यूटी स्वेक्टी चार पार्स होते हैं जैसे ग्लास हुआ, मेटर हुआ, पास्ट्री हुआ है इस अभी को बना दुलग करना पड़ता है इसके लिए टेक्निशियन इनकी हायर करते हैं जो करते हैं रिसाइकल अगेरा यूट करते हैं वो हायर करते हैं टेक्निकल टीम जो अच्छे से शेफ्रेट कर से हुआ सबसे पहले सभी इलेक्निक प्रोड़क्ट को एक बेल्ट में डाला जाता है जहां से हुआ इन मसी में ले जाता है जो थोटे-छोटे टुप्रों में काट बेक्निकल इसके बाद मोझे बेल्ट है एक बोक्स में से मुप्नास होनी है चना प्रोड़क्ट लगे हुए जो निके प्यानाते हैं इस चीज और आइलों को प्रोड़क्ट कर लेते हैं और खाली को प्लास्टिक मचे है और इन प्रेटल को कॉमोरिटी के रूप में सेल भी पिया जाता है और फिर आगे जाने लिए एल्यूम्नियो और सर्केट और स्टील को भी अलग पिया जाता है आप देख सकते हैं जो इसकी सर्केट इस बलग गिया हुआ है उसे अलग लग उसे प्रेटर आजाता है तागी उसे पिसे रिकर सके रिशाइकल प्रोड़क्ट के रिखाए तो दोस्तों इस तरह होता है इलेक्ट्रोनिक अगे उसका है अजट के टिख सकते हैं इस झालको प्रेटर शे कर दोस्तों अक्यों बाढ हो फिर उसे इस भी आपनाइस झाल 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 झाल